तो अब तुम बोलो अरे ये क्या हुआ मैं तो नए साल के ग्रीटिंग काज लिखते लिखते सो ही गया हर साल न्यू यर से पहले मेरे ही काज पूरे क्यों नहीं होते हैं अरे ये वाला तो खराब हो गया है पता नहीं है किसके लिख रहा था मैं अरे हाँ याद आया ये राइचैन के लिए था शायद मैं सोच रहा था कि इसे पूरा करके आराम से सोने चला जाओंगा लेकिन अफसूस की बात है कि मैं इसे लिखते लिखते ही सो गया मेरी आँख लग गई अचानक पर मेरी इस साल की न्यू यर रेजलूशन ये है कि मैं अगली बार कार्ड लिखते लिखते बिल्कुल नहीं सोने वाला हूँ पूरे कार्ड लिखकर ही सोऊंगा इस बार तो गलती हो गई लेकिन अगली बार नहीं होगी हाँ ये वाला कार्ड तो वाकई बहुत स्पेशल है क्योंकि ये है मेरे डाइट के लिए मैंने तो सुभाई इसे न्यू यर का गिफ्ट दे दिया था फिर क्या हुआ? देखो मिट्सी शिंचेन अब एक बड़ा भाई बन गया इसलिए ये गिफ्टी से फीचर में अच्छा बनने में मदद करेगा अजीब बात है मैंने अभी अभी पोस्ट बॉक्स देखा है मैं कार्ड पोस्ट करके भी आया अब सब को वक्त पर कार्ड मिल जाएंगे अरे क्या हो गया मिट्सी वो सब लोग कहां चले गए मुझे लगता है वो अभी तक पहुँचे ही नहीं है दादा जी उदे देखिए दादा जी दादा जी हम इदे रहे अरे शिंचन बेटा मैं यहां हूँ क्या ये हमसे पहले पहुँच गया अरे तो क्या हुआ इससे क्या फर्क बढ़ता है ये सब तुम्हारी वज़ा से हुआ है तुम फ्रेश होने के लिए जो चली गई थी हेलो दादा जी हैपी न्यू यह हैपी न्यू यह सब को हैपी न्यू यह क्या बात है आज तुम हमसे पहले ही पहुच गए वा तुमने सही कहा पहले पहुचना तो मेरी आदत है वैसे तो हम लोग भी टाइम पर ही पहुच गए थे बस थोड़ा सा फ्रेश होने के लिए बीच में रुप गए थे इसलिए हमें देर हो गई तुम बहाने बना रहे हो ना हाँ ऐसा ही है मेरे पीछे रहो तुम वाल तु बाते मत करो यह कभी नहीं बदलेंगे अरे सर ऐसे तो मशीन खराब हो जाएगी तेरी समझ में नहीं आ रहा है आप लोग रेस क्यों लगा रहे हैं बेटी मैं तो बहुत आराम से आपके शेहर में बहुत सारे लोग होंगे जो कोट और पैंट पहनते होंगे लेकिन सचाई यह है शिंचन तुम यह कब आए थोरी देर हो गई डैड ठीक है कुछ कहना चाहते हो वैसे आपको पता है डैड मुझे भी अपने दोस्तों की बहुत याद आती है अब क्या करूँ लेकिन इसमें दुख्य होने की कोई बात नहीं है जैसे कि मेरी प्यारी डेश चल गई है लेकिन मैं उसे फिर भी खाऊंगा इसी को तो असली दोस्ती कहते है डैड तो आईए अब आपको दिखाते हैं कुछ बाजार में आए नई खिलाओनों को इन खिलाओनों को आजकल बच्चे बच्चे करते हैं आज तो दादाजी जीतेंगे नहीं नहीं देखकर तो लगता है कि नाना जी भी जीत सकती है कुछ भी कहना मुश्की है दोनों की लाडियों की दिमागर हो चुके है तरश को गोर से देखिए अपनी नाक का नाक खुले रखिए प्रेसला किसी भी वक्त हो सकता है इस बार ये खत्म हो जाए इसके बाद मैं तुम्हें बिल्कुल नहीं खोड़ूगा बहुत बहुती हो तुम मेरी आदत है इसा क्यों करते हो तुम नहीं ये मैंने नहीं ये तुमने शुरू किया था अरे तुम्हारे मुखाबले नेरी पैर लंबे है और तुम्हें लगता कि मैं भाग रहा था कम से कम न्यू येर के वक्तों मैं रिलाक्स करना चाहता था अगर यहीं पर इनका ये हाल है तो ये घर पहुँचकर क्या करेंगे हैरी मेरी समझ में नहीं आ रहा क्या करें अरे इनके हाल पर छोड़ दो और आप भी खयाल रखा कीजिए हैरी ही मवारी के सामने ज़रा ठीक से पेशाय कीजिए माने क्या किया आप सब का यहां आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मुझे लगता है कि सफर लंबा था आप लोग ठक गए होंगे देखिए सब लोग एक साथ कार में नहीं जा सकते इसलिए कुछ को टैक्सी में आना पड़ेगा मैं टैक्सी में नहीं जाना चाहता इससे अच्छा होगा कि मैं ट्रेन से ही चला जाऊ ये तो तुमने बिल्कुल सही बात कही तुम ट्रेन से घर वापस चले जाओ हम जरूरी लोग हैं हम जाएंगे अच्छा तो ये मतलब है तो पहले हम ये फैसला करने के कौन सबसे ज़्यादा जरूरी है चुपो जाए कम से कम मैं तो जाऊंगा ही क्योंके कार तो मैं ही ड्राइव करूंगा ना बच्चों का खयाल रखने के लिए मुझे भी तो जाना होगा ना और मैं नए साल का खाना बनाने में मैंसी की मदद करने वाली हूँ मैं भी तुम लगों की मदद करूंगी और मैं ही मावारी को क्वांटम की कहानी पढ़के सुनाऊंगा मैं तो सोच कर आया हूँ कि बच्चों को अच्छी कहानिया सुनाऊंगा मुझे पूरा यकीन है कि ये जूटा बहाना बना रहा है इन तीनों को ले जाना जरूरी नहीं है देखी अब सिर्फ एक ही चना अंदर आ सकता है तो आप मेंसे वो आजाए जो ज़्यादा ठका हुआ महसूस कर रहा है मुझे लगता है कि मैं ठीक हूँ क्योंकि मेरे पैर और हाथ दोनों से ही काम कर रहे हैं मेरे भी मैं योगा एक्सपर्ट हूँ मुझे नहीं लगता कि तुम्हें अपने उपर इतना वजन डालना चाहिए मैं तुम्हें करके दिखाऊं क्या ये देखो धनुरासन ये देखो दो चार सो पुशप तो ऐसी ही लगा लेता हूँ मैं भै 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 खैपी मिलते हैं खुश्बू अच्छी आ रही है ना ये डिश तो बहुती अच्छी बनी है क्या बढ़िया स्वाद है क्या आप लोग इसे नहीं खाने वाले हैं अपने नाना जी को खिलाओ वो थक गया है बेटा तुम हमारे बारे में बिल्कुल चिंता मत करो समझे दूं ये लो आप लोगों को भूक लगी होगी ना आजाईये चली आप लो खाना खा लीजे थोड़ दर पहले हमने कसक की थी इसलिए थोड़ी भूक लगी है चलो खाना खा ही लेते हैं ये लीजे आप भी लीजे लीजे ना प्लीज चलो खाना खाना खा लीजे ये राइस बॉ मिट्सी तुम्हें तो पता ही है कि मुझे गोल वाली राइस बॉल ज्यादा पसंद है तुमने चौक और क्यों बनाई है तुम्हें गोल वाली ही बनानी चाहिए थी अगर आपको ये पसंद नहीं है तो आप कुछ और खालीजे न मुझसे ऐसी बाते करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई जैसे अगर आप चाहे तो मैं आपके लिए गोल राइस बॉल बना सकती हूँ नहीं अब तुम्हें कोई स्पेशली बनाने की जरूरत नहीं है मैं ये कोई लगाली खालूंगाम देखो काना खाते वक्त बोलना अच्छी बात नहीं है चौकोर वाली मुझे पसंद है चाहो तो तुम्हें गॉल दे देंगे तुम चाहे जो भी बोलो लेकिन तुम्हें पता है मुझे हमेशा से गोल वाली ही पसंद है बात बताओं राइस बॉल हमेशा चौकोर होती है से गुंदर चलो यहां से चलते हैं